चलिए friends, next chapter, tax collected at source. तो ये क्या रहता है पहले समझ लो आप, है ना। कुछ कमोडिटीज ऐसे हैं, दो टाइप में इसको मैं डिवाइड करता हूं। कुछ कमोडिटीज ऐसे हैं जो सप्लाई करने पे, जब मैं सप्लाई, जैसे मान के चलो मैं सप्लायर हूं, तो मैं जब आपको सप्लाई करूंगा तो वो सप्लाई करते समय मुझे आपसे टैक्स कलेक्ट करना है। ध्यान से सुनो, मुझे आपसे टैक्स कलेक्ट करना है, इसे कहते हैं tax collected at source. The best example is car वगैरह आप परचेस करने जाते हो, कार, लेट्स से, uh, मैं एक डीलर हूं, किसका, मारुति का, राइट। आप हमारे शोरूम में आए और आपने बोला आपको कौन सी कार चाहिए, गरीबों की पहली कार वैगनार, है ना, हाँ ये आपको चाहिए। तो बोला अच्छी बात है, तो छह लाख रुपए की कार है, सिक्स लाख रुपीज की कार। तो अब ये छह लाख रुपए की कार मैं जब आपको सेल करूंगा, आप कौन है, मिस्टर, आप है मिस्टर गणेश। तो गणेश जी मेरे पास आए और छह लाख रुपए की कार, मैंने उनको बोला कि ये वैगनार छह लाख रुपए की है, तो बोले ठीक है। तो अब जब मैं उनको उनका बिल बनाऊंगा तो ये छह लाख रुपए के साथ ये वैल्यू है, इसके साथ मुझे उसके ऊपर टीसीएस कलेक्ट करना पड़ेगा और वो टीसीएस रहता है at the rate of one percent. CGST का zero point five percent, SGST zero point five percent और अगर आईजीएसटी है तो दोनों मिला के मतलब एक परसेंट। ओके, तो टीडीएस, सीजीएसटी, एसजीएसटी का एक एक परसेंट है टीडीएस, यहां पॉइंट फाइव, पॉइंट फाइव। ओके, चल, तो एक परसेंट टीडीएस मतलब मैं इसके ऊपर छह हजार रुपए का टीसीएस कलेक्ट करूंगा मारू गणेश से, राइट। मारुति वाला सप्लायर कलेक्ट करेगा, इसलिए इसे बोलते हैं टैक्स कलेक्टेड, कलेक्ट किया मैंने। ओके, और ध्यान से सुनना, this is important point, clarification आया गवर्नमेंट से। अब जो GST लगेगा वो बताओ, क्या ये छह लाख पे लगेगा या छह लाख छह हजार पे लगेगा? आप गलत सोच रहे हो, मुझे मालूम है आप क्या सोचे। आप सोचे कि सर GST छह लाख पे लगेगा, नहीं, GST लगेगा छह लाख छह हजार रुपए पे। मतलब ये जो सीजीएसटी और एसजीएसटी मान के चलो 28% है, तो 14 14% जब हम कलेक्ट करेंगे तो ये पूरा सिक्स लाख सिक्स थाउजेंड पे कलेक्ट करना है। This is clarification issued by the government. अरे समझ में आया? मतलब GST जो कलेक्ट होगा गाइस वो टीसीएस की वैल्यू इंक्लूड करके होगा, ये पहला पॉइंट। ये टीसीएस किसका? GST का टीसीएस, इनकम टैक्स का नहीं। एक इनकम टैक्स का भी टीसीएस होता है, तो इनकम टैक्स के टीसीएस की वैल्यू इंक्लूड नहीं होगी, GST के टीसीएस की वैल्यू। आपको नोट मिलेगा इनकम टैक्स के टीसीएस की वैल्यू नहीं, GST के टीसीएस की वैल्यू। ओके, चल नेक्स्ट पॉइंट, सेकंड, दूसरे वो लोग होते हैं जो लोग ई कॉमर्स ऑपरेटर के थ्रू, ईसीओ के थ्रू जो लोग गुड्स का सप्लाई करते, ईसीओ के थ्रू। तो देखो ये कौन से लोग होते, चलो मैं समझाता हूं आपको, बहुत सिंपल तरीके से समझाता हूं। देखो आप मान के चलो कि कोई लेट से होटल है आपका, रेस्टोरेंट, और रेस्टोरेंट क्या नाम से है, चालू चाइनीज। चालू चाइनीज नाम भी देखो बड़ा मस्त है, मेरा एक क्लाइंट है चालू चाइनीज। तो ये चालू चाइनीज वाला क्या करता है, ईसीओ मतलब ये जोमैटो या स्विगी, ये ईसीओ है, इनके थ्रू गुड्स का सप्लाई करता है कस्टमर्स को, है ना, कस्टमर को सप्लाई करता है, बराबर ना। अब देखो ये चालू चाइनीज वाला, ये फ्लिपकार्ट अमेजॉन जैसी जोमैटो स्विगी, तो अगर ये इनके थ्रू सप्लाई कर रहा है, ध्यान से सुनना, अगर ये ई कॉमर्स ऑपरेटर के थ्रू सप्लाई कर रहा है तो ये ई कॉमर्स ऑपरेटर को ये सप्लायर से टीसीएस कलेक्ट करना है, दिस इज मेन सप्लाई। तो ई कॉमर्स ऑपरेटर क्या करेगा, इसके थ्रू, मतलब ये सप्लायर से क्या कलेक्ट करेगा, टीसीएस कलेक्ट करेगा। तो जितने रुपए का ये माल बेचेगा, जितने रुपए का ये माल बेचेगा उतने रुपए पे 0.5%, 0.5% टीसीएस कलेक्ट करेगा। अरे बराबर। और फिर ध्यान से सुनना, एक तो नॉर्मल केस हो गया, ये दूसरा केस। अब ये ई कॉमर्स ऑपरेटर को क्या करना पड़ेगा, this e commerce operator will file the form GST 08 number का फॉर्म फाइल करेगा ई कॉमर्स ऑपरेटर। तो ये मान के चलो फरवरी मंथ का टीसीएस है, तो इसको 10 फरवरी तक, टेंथ डे तक, टेंथ मार्च तक, सॉरी टेंथ मार्च तक ये फॉर्म भर के GST भरना पड़ेगा। अरे समझ में आया किसको, इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर ना। तो ये स्विगी क्या करेगा, स्विगी चालू चाइनीज से बिल करेगा, उसका कमीशन का बिल करेगा ना, कमीशन का, तो उसके ऊपर वो क्या कलेक्ट करेगा बेटा, टीसीएस कलेक्ट करेगा और वो टीसीएस गवर्नमेंट को भर देगा। वो टीसीएस कौन भरेगा, ईसीओ। और ईसीओ किसके किसके नाम पे भरेगा, चालू चाइनीज के, है ना, इससे कलेक्ट किया ना तो इसके नाम पे गवर्नमेंट को भर देगा। अरे समझ में आया, जैसे टीडीएस का गवर्नमेंट करती थी, गवर्नमेंट काट के भरती थी हमारे नाम पे, वैसे ही इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर इनसे टीसीएस कलेक्ट करेगा और गवर्नमेंट को भरेगा। और जब ये चालू चाइनीज अब अपना GST रिटर्न फाइल करेगा, GST रिटर्न फाइल करेगा, तो फिर ये जो टीसीएस गवर्नमेंट को भर दिया इसने, इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर ने जो टीसीएस भरा, इसका क्रेडिट कौन ले लेगा, चालू चाइनीज। मतलब चालू चाइनीज की जो भी लाइबिलिटी आएगी उसके साथ ये टीसीएस का क्रेडिट ले लेगा, जैसे टीडीएस का था, राइट। तो ऐसे दो पार्ट में ये टीसीएस मैंने बताया आपको। एक तो जो नॉर्मल लोगों के केस में स्क्रैप पे लगता है टीडीएस, स्क्रैप, मोटर कार जब आप परचेस करते हो, मोटर कार, तो ये इन सब पे टीसीएस कलेक्ट होता है। और ये अगर आप ई कॉमर्स ऑपरेटर के थ्रू कोई गुड्स बेच रहे हो, अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, जोमैटो, स्विगी, तो ये जो मेन सप्लायर रहता है वो सप्लायर से टीसीएस कलेक्ट करता है। कौन? ई कॉमर्स ऑपरेटर। और फिर ई कॉमर्स ऑपरेटर जीरो एट में भरेगा tenth day of next month. Okay, तो ये लाइबिलिटी दोनों के ऊपर है। तो देखो वहां पे नोट्स में दिया, are you the e commerce operator? Yes मैं हूं। उसके बाद देखो whether supplies of taxable, whether supplier, supplier मतलब चालू Chinese, makes the taxable supply through e commerce operator. क्या आप ई कॉमर्स ऑपरेटर के थ्रू कर रहे हो? यस डेफिनेटली मैं कर रहा हूं। Whether consideration is collected by e commerce operator? Yes of course, ये जोमैटो वाला पैसे कलेक्ट करता है, ये जोमैटो वाला पैसे कलेक्ट करता है और फिर नेट पैसा इसको वापस दे देता है। अरे बराबर, करेक्ट। और तो आपको मतलब अगर ये सब कंडीशन ऊपर की सेटिस्फाई होगी कि ई कॉमर्स ऑपरेटर है, सप्लायर ई कॉमर्स के थ्रू पे कर रहा है, सप्लाई कर रहा है गुड्स, और ई कॉमर्स ऑपरेटर कलेक्शन कर रहा है पूरा, तो देखो liable to collect the tax, e commerce operator liable, ECO liable to collect the tax at the rate of 1% of net value. ये मैं बताता हूं क्या है, made during the relevant month, 0.5% CGST, SGST और IGST 1%। Sir what is net value of supply? Let's say एक एग्जांपल लेते कि ये सैमसंग वाला है, सैमसंग, ये सैमसंग अमेजॉन के थ्रू मतलब ई कॉमर्स ऑपरेटर के थ्रू गुड्स बेच रहा है लोगों को। अब मान के चलो सैमसंग ने साल भर में या एक मंथ में, पर्टिकुलर मंथली टीसीएस है तो मंथली एग्जांपल लेते, लेट्स से फेब मंथ में दस लाख के दस लाख के फ्रिज बेचे, फ्रिज बेचे किसके थ्रू? अमेजॉन के थ्रू। लेकिन उसमें से दो लाख के फ्रिज रिटर्न आ गए, तो ये वैल्यू ऑफ सप्लाई ग्रॉस है ना, ग्रॉस, और इसमें से दो लाख के रिटर्न आए, तो नेट वैल्यू ऑफ सप्लाई कितना हो गया बताओ? नेट वैल्यू ऑफ सप्लाई आठ लाख। तो टीसीएस जो कलेक्ट होगा वो कितने पे कलेक्ट होगा गाइस? आठ लाख पे कलेक्ट। सप्लाई माइनस रिटर्न, उसके ऊपर टीसीएस कलेक्ट होगा। तो देखो वहां पे बोला है net value of taxable supplies, that is total supplies minus return, right. TCS to be deposited up to tenth of the next month, February का मार्च में जमा करना पड़ेगा। E statement GSTR zero eight to be filed by tenth of the next month, अरे कौन भरेगा? ई कॉमर्स ऑपरेटर को भरना पड़ेगा। एनुअल रिटर्न, रिटर्न के चैप्टर में बताया था नाइन बी में भरना पड़ता है annual return e commerce operator को। और ये कब तक भरना पड़ता है? जो आपका ईयर है, मान के चलो आपका ईयर है लेट से 21-22, तो आपको भरना पड़ेगा थर्टी फर्स्ट दिसंबर 22, 31 दिसंबर, राइट। ये सब अपन देख चुके। अच्छा सर, अगर कोई मिस्टेक ध्यान में आई तो, मतलब मान के चलो ये ई कॉमर्स ऑपरेटर ने रिटर्न भरा और उसमें कोई मिस्टेक आ गई ध्यान में, तो रेक्टिफाई कब तक कर सकते हो? तो उन्होंने बोला देखो ये आपका एनुअल रिटर्न का ड्यू डेट है 31 दिसंबर, ये ड्यू डेट या फिर, या फिर ये सितंबर मंथ का जो रिटर्न है, सितंबर मंथ का रिटर्न, इसकी date that is twentieth October, whichever is earlier. ये सब अपन देख चुके हैं। तो देखो वहां पे लिखा time limit to rectify the mistake of monthly return whichever is earlier, actual date of filing of annual return और due date to submit the statement of September month, September का ड्यू डेट ट्वेंटिएथ अक्टूबर या फिर actual date of filing annual return, whichever is earlier. The authority not below the rank of deputy commissioner may serve the notice to ECO to furnish the details. Deputy commissioner या उसके ऊपर की रैंक कभी भी इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर को पूरे रिकॉर्ड्स लेके अपने ऑफिस में बुला सकती है, तो आपको पूरे रिकॉर्ड्स तैयार रखना पड़ेगा। देखो ये पॉइंट बताया, TCS under income tax act would not be include in the value of supply. Income tax का टीसीएस नहीं करना है, बट अगर आपका, जैसा मैंने बोला था 6 लाख, अगर ये 6000 GST का टीसीएस है तो फिर उसको इंक्लूड करना और 6,06,000 पे GST लगाना। इनकम टैक्स के टीडीएस नहीं, टीसीएस का, GST का TCS. Tea board to collect the tax, collect the tax from sellers and auctioneer. Tea boards जो रहते हैं, टाटा टी, इनके सब बोर्ड है, टी, टी बोर्ड एक सेंट्रलाइज बॉडी है, उनको कलेक्ट करना पड़ेगा जो सेलर्स है, टाटा, वाघ बकरी चाय, इनसे कलेक्ट करना, ये कुछ खास काम का नहीं। Then ECO liable to collect the TCS are compulsorily liable to register. जो इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर को टीसीएस कलेक्ट करना है, जैसे मैंने बोला अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, स्विगी, इनको रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा। और person supplying the goods, any goods और services of which value exceeds 20 lakhs are liable to compulsorily get registered. जो लोग ईसीओ के थ्रू गुड्स को सप्लाई कर रहे और उनका टर्नओवर अगर 20 लाख के ऊपर गया तो उनको रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा। जैसा मैंने बोला ये चालू चाइनीज, अगर इसका टर्नओवर 20 लाख के ऊपर गया तो उसको रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा। देन नेक्स्ट सिंपल है, देखो ये कुछ खास नहीं, टर्म्स दिए। Common portal identification number, 14 digit number रहता है, यूनिक कॉमन पोर्टल, अपना अपना GST का पोर्टल का अलग अलग नंबर रहता है कॉमन। यहां पे टीसीएस कंप्लीट हो गया, समझा दिया मैंने आपको। ये 15 डेज तक वैलिड रहता है चलान नंबर। सिन रहता है चलान कॉर्पोरेट आइडेंटिफिकेशन, सॉरी चलान आइडेंटिफिकेशन नंबर, कॉर्पोरेट नहीं, सीआईएन, चलान आइडेंटिफिकेशन। चलान जब भरेंगे तो उसके ऊपर ये 17 डिजिट का नंबर रहता है, सेवनटीन्थ डिजिट का, जिसमें 14 डिजिट सीपीआईएन बोलते हैं और 3 डिजिट का बैंक कोड होता है। फिर एक बैंक रेफरेंस कोड होता है, तो जो चलान पे करते उसका बी आर एन बोलते उसको, कुछ खास नहीं। और ये ई एफ बी पी एक बार पढ़ लो, कुछ खास काम का नहीं, एग्जाम में कभी पूछता नहीं। So guys this is all about TDS and TCS, very very simple chapter, आप इसको करके जाओ। टीडीएस याद रखना one percent one percent, TDS TCS zero point five zero point five, TCS दो बताया मैंने आपको, इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर वाला भी अलग बताया और वो भी अलग बताया। ओके, चल थैंक यू।